अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to my YouTube channel. US का वीज़ा डन बेस पे, यूएई से आप यूएस जा सकते हो डन बेस पे, डन बेस वीज़ा पे। अगर आप टिकटॉक के ऊपर जाओ तो आपको बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल रही हैं डन बेस वीज़ा यूएस का। कुछ लोग उन्होंने वीडियोस बनाई कि भाई हम आपको डन बेस पे यूएस का वीज़ा दिलवाएंगे। बहुत सारे लोगों ने उसके अगेंस्ट इतनी वीडियोस डाल दी हैं कि जिस टाइम मैं टिकटॉक ओपन करता हूँ तो done base, mister done base, mister done base नज़र आता है। एक तो उन लोगों को डन बेस का पता नहीं है जो लोग अगेंस्ट वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है, इमिग्रेशन के मामला शायद उनको नहीं पता है। दूसरी बात की जा रही है अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, एनओसी नहीं है, बैंक स्टेटमेंट नहीं है, उसके बावजूद आपको हम अमेरिका का वीज़ा दिलवाएंगे। वो जो मिस्टर डन बेस है वो इस बात को कह रहे हैं। अब उसके अगेंस्ट जो लोग वीडियोस बना रहे हैं वो बोल रहे हैं कि भाई एनओसी नहीं है तो कैसे लेके जाओगे, बैंक स्टेटमेंट नहीं है कैसे लेके जाओगे यूएस, पता ही नहीं है यार, ना उसको पता है ना उसको पता है। वो जो वीडियोस बना रहा है ना मिस्टर डन बेस, उसका मकसद क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। डन बेस, असल डन बेस होता क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, तब आपको जाके बात समझ में आएगी। देखो सबसे पहली बात डन बेस होता क्या है इस चीज़ को समझो। मैं क्यों ये बातें जानता हूँ, क्योंकि मैं इमिग्रेशन कंसल्टेंट हूँ। मैंने कोविड से पहले बहुत सारे लोगों को यूरोप भी भेजा है, बहुत सारे लोगों को कनाडा, यूएस, वेस्टर्न कंट्रीज़ में सेटल किया है। ऐसे ऐसे लोगों के वीज़ेज लगवाए हैं मैंने जिनको उम्मीद ही नहीं थी। एक बंदा इंडिया में बैठा हुआ था, उसके वीज़े रिफ्यूज़ हो रहे थे यूरोप के। उसने मुझे बोला भाई मेरा और मेरी वाइफ का वीज़ा लगवाओ। मैंने उसका जब वीज़ा अप्लाई करवाया, उसका वीज़ा लग गया, तो मुझे बोलता है कि तुम भगवान हो, मुझे भगवान बना दिया। भाई मैं कोई भगवान नहीं हूँ। अगर प्रॉपर वे में आप अप्लाई करते हो तो आपका वीज़ा लग जाता है। कंसल्टेंट का मकसद क्या होता है सबसे पहले इस चीज़ को समझो। जाली एजेंट की बात मैं नहीं कर रहा, कंसल्टेंट मतलब जो कंसल्टेंसी आपको प्रोवाइड करता है, आपके डॉक्यूमेंट्स देखता है, आपके केस को स्टडी करता है, देखता है कि आप एलिजिबल हो नहीं हो, आपके अंदर क्या कमी बेशी है, आपको वो बताता है। उस चीज़ को, कमी बेशी को पूरा कैसे करना है वो आपको बताता है। गाइड करना काम होता है एक कंसल्टेंट का। और जो कंसल्टेंट है वो जो फीस लेता है वो लेता है अपने टाइम की, अपनी गाइडलाइंस की, जो आपकी हेल्प करता है उसकी। वीज़ा का अगर कोई ये बोलता है कि मैं आपको अमेरिका का वीज़ा दूंगा और आप मुझे वीज़ा के पैसे दो, तो वो झूठा है, फेक है वो। कोई बोलता है मैं आपको यूरोप का वीज़ा दूंगा, आप मुझे पैसे दो, मैं लगवा कर दूंगा, नहीं लगवा सकता। किसी का बाप भी आपका वीज़ा नहीं लगवा सकता, क्योंकि वीज़ा देना एम्बेसी का काम है। एम्बेसी में बैठा वीज़ा ऑफिसर, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट, वो डिसाइड करता है कि आपको वीज़ा देना है या नहीं देना। आपने यूएस का DS one sixty form fill किया B one B two visa के लिए यूएस के, आपका फॉर्म इतना अच्छा फिल है, हर चीज़ प्रॉपर है, क्योंकि यूएस का जो वीज़ा होता है वो ज़्यादातर डिसाइड हो जाता है जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हो, उस पर डिसाइड हो जाता है कि आपको वीज़ा देना है नहीं देना। जो ऑफिसर है, वीज़ा ऑफिसर जो आपका केस देख रहा है, उसने डिसाइड कर लिया है कि इस बंदे को वीज़ा देना है। लेकिन जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हो, तीन चार सवाल आपसे पूछे जाते हैं, पाँच मिनट का भी नहीं होता इंटरव्यू। 99.9% वीज़ा ऑफिसर ने डिसाइड किया है कि आपको वीज़ा देना है। आपसे सवाल पूछता है, वो मुतमईन नहीं होता उसके जवाब से, बोलता है नहीं देना आपको वीज़ा, आप दोबारा अप्लाई करना। तो मतलब उस वीज़ा ऑफिसर को भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती कि आपको वीज़ा देना है या नहीं देना। समझ रहे हो मेरी बात को? तो भाई ये चीज़ कोई डन बेस पे आपको नहीं बोल सकता कि हंड्रेड परसेंट मैं आपको वीज़ा दिलवाऊंगा। जो बंदा ये बोलता है वो झूठ बोलता है। लेकिन जो मिस्टर डन बेस है वो किस बेस पे बोल रहा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब ये डन बेस होता क्या है, इस किस बीमारी का नाम है, ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये बहुत पहले से, बहुत सालों से चलती आ रही है। डन बेस का मतलब ये होता है कि बहुत सारे एजेंट लोग ऑफ़र कर रहे होते हैं डन बेस की, ठीक है, कि हम आपको डन बेस पर वीज़ा दिलवाएंगे। सपोज़ एक वीज़ा है, अमेरिका का वीज़ा आप अप्लाई करने जाते हो, सौ डॉलर, दो सौ डॉलर, तीन सौ डॉलर आपका ख़र्चा आता है, खुद से अप्लाई करते हो तो। वही वीज़ा आप जब एजेंट के पास जाते हो डन बेस पे, वो कहता है कि मैं आपको वीज़ा दिलवाऊंगा और आप मुझे दोगे पच्चीस लाख, या आप मुझे दोगे पचास लाख, या आप मुझे दोगे एक करोड़। लोग देते हैं, एक एक करोड़ देते हैं अमेरिका के वीज़ा के लिए। लेकिन वो आप मुझे दोगे पैसा तब जब आपका वीज़ा लग जाए। अगर आपका वीज़ा नहीं लगता तो आप मुझे एक रुपया भी नहीं दोगे। आपका जो वीज़ा का ख़र्चा है वो मैं पे करूँगा। एजेंट लोग ये जो डन बेस की ऑफ़र करते हैं वो अपनी जेब से पैसा पे करते हैं। वीज़ा की फ़ीस, जितनी भी फीसेज होती हैं, जो भी पैसा आता है, जो क्लाइंट है उसका एक रुपया भी खर्च नहीं होना होता उस वक्त तक जब तक उसका वीज़ा नहीं लगता। जब उसका वीज़ा लग गया तो उसने वो रकम एजेंट को देनी है, चाहे वो पच्चीस लाख की बात हुई हो उनकी, चाहे पचास लाख की बात हुई हो। तो ये होता है एक जुआ जो एजेंट लोग खेलते हैं। ये जुआ कैसीनो में नहीं खेला जाता, ये जुआ खेला जाता है वीज़ा के ऊपर। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी एजेंट को नहीं होती कि उसका वीज़ा लगेगा या नहीं लगेगा, लेकिन जब एक एजेंट के पास दस बंदे, बीस बंदे आएंगे तो उसको ये ज़रूर यकीन होता है कि अगर बीस बंदे मेरे पास आ रहे हैं, बीस बंदों के फीसेस मैं पे कर रहा हूँ अपनी जेब से, तो यकीनन अगर उन्नीस का रिफ्यूज़ हो भी गया तो एक बंदे का ये वीज़ा लग सकता है। उसको गारंटी नहीं होती कि उसका वीज़ा लगेगा, यकीनन वो अपनी तरफ से कोशिश पूरी करता है, डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करता है, हर चीज़ मतलब बनाता है उस बंदे की और फिर अप्लाई कर देता है, जुआ खेलता है। अब अगर बीस में से उन्नीस लोगों के वीज़े रिफ्यूज़ हो गए, लेकिन एक बंदे का लग गया। उसके साथ मामला तय हुआ चालीस लाख में। तो आप क्या समझते हो, क्या उसके लिए घाटे का सौदा है? उसके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। इसको कहते हैं डन बेस। ये होता है असल डन बेस का गेम। समझ रहे हो मेरी बात को? इस गेम को खेल के बहुत सारे एजेंट करोड़पति बन गए, मल्टी मिलियनियर्स बन गए। अब बात करते हैं, क्योंकि ये जो लोग टिकटॉक के ऊपर अगेंस्ट वीडियोस बनाते हैं इनको कुछ नहीं पता। दूसरी बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स कहाँ से आते हैं, और ये जो साहब मिस्टर डन बेस्ट दुबई में बैठ के लोगों को ऑफ़र कर रहे हैं कि डन बेस यूएस का वीज़ा देंगे, इनका तरीका वारदात क्या है, ये किस तरीके से आपको डन बेस पे वीज़ा दिलवाएंगे? बोलते हैं एनओसी नहीं है हम प्रोवाइड करेंगे, बैंक स्टेटमेंट नहीं है हम प्रोवाइड करेंगे। फिर इसके अगेंस्ट बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाई, एनओसी नहीं है कैसे वीज़ा मिलेगा, बैंक स्टेटमेंट नहीं है वीज़ा कैसे मिलेगा। अबे भाई डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है, बंदा जॉब ही नहीं करता, वीज़ा कैसे मिलेगा? कैसे मिलेगा वीज़ा? मैं आपको बताता हूँ कैसे वीज़ा मिलेगा। ये पता नहीं कौन कौन उठ उठ के आ गए और टिकटॉक के ऊपर जो है ना वीडियोस डालना शुरू कर दिए। देखो एक तरीका होता है, उसको कहते हैं, एक टर्म यूज़ होती है स्पॉन्सरशिप की। अब जो बंदा ये ऑफ़र कर रहा है ना, उसका जब जहाँ तक मैंने रिसर्च की है तो उनका मकसद ये है कि हम आपको वीज़ा दिलवाएंगे अमेरिका का फोर्टी फोर थाउजेंड दरम्स में। फोर्टी फोर थाउजेंड दरम कोई बड़ी बात नहीं है मेरे भाई अमेरिका के वीज़ा के लिए। इंडियन पंजाबियों की अगर मैं बात करूँ ना, सिख लोग और पंजाबी लोग जो पंजाब में रहते हैं, डॉक्यूमेंट्स नहीं होते, एलिजिबल ही नहीं है वीज़ा के। पच्चीस पच्चीस, तीस तीस लाख, चालीस चालीस लाख, पचास पचास लाख रुपए देते हैं डंकर्स को इलीगली अमेरिका जाने के लिए। डंकी लगा के पैदल जाते हैं, जंगलों में जाते हैं, बयाबानों में जाते हैं, जंगली जानवर खा जाते हैं बहुत सारे लोगों को, मर जाते हैं रास्ते में, प्यास से मर जाते हैं, कहीं कोई बॉर्डर पे फोर्सेस उनको मार देती हैं। चंद लोग वहाँ से अमेरिका पहुँचने में कामयाब हो जाते हैं। बहुत सारे लोग अमेरिका पहुँचते ही नहीं है, उसके इर्द गिर्द के जो मुल्क है फिर वो वहीं पे सेटल हो जाते हैं। ये वीज़ा के लिए जो है ना पैसा फोर्टी फोर थाउजेंड कोई बड़ी बात नहीं है। मैं इन दोनों चीज़ों को गलत समझता हूँ, ना डन बेस को मैं सही समझता हूँ, ना ही मैं डंकी को सही समझता हूँ, ना ही मैं किसी को मशवरा देता हूँ कि आप इन चक्करों में पड़ो। लेकिन अब जो वो बंदा डन बेस की ऑफ़र कर रहा है, वीज़ा की ऑफ़र कर रहा है, उनका तरीका क्या है? आपके पास एनओसी नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग अरेंज कर लेंगे, अरबी इमाराती है वो बात बात करके एनओसी हो सकता है ले ले। बैंक स्टेटमेंट नहीं है फिर कैसे आप वीज़ा लगवाओगे? कोई इशू नहीं है। एक टर्म यूज़ होती है, वो होती है स्पॉन्सर की टर्म। मतलब एक कंपनी आपको स्पॉन्सर कर रही है या कोई एक ऐसा बंदा आपको स्पॉन्सर कर रहा है वीज़ा जिसका बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, ठीक है, जिसके ऊपर एम्बेसी को डाउट ना हो।
तो वो बंदा उनके पास है, क्योंकि एक इमाराती अगर किसी को ऑफ़र करेगा तो उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। वो आपको या आप जैसे 10-15 बंदों के वीज़े अप्लाई करेगा, यकीनन सबके तो वीज़े नहीं लगेंगे, बहुत सारे लोगों के वीज़े रिफ्यूज़ भी होंगे, लेकिन जितने लोगों के वीज़े लगेंगे उनको वो अपने साथ अपनी गारंटी पे यूएस ले जाएंगे। समझ रहे हो बात को? तो ये इम्पॉसिबल चीज़ नहीं है। मतलब मैं अगर चाहूँ, मेरी कंपनी है एक, उसका बैंक स्टेटमेंट बहुत अच्छा है, अच्छा बिजनेस करती है, पैसा भी बहुत है मेरे पास, एक रिलायबल कंपनी है मेरी, बैकग्राउंड भी अच्छा है, तो मेरे पास अगर दस बंदे आते हैं, मैं उन दस बंदों का ग्रुप बना के उनको अमेरिका या यूरोप या किसी भी मुल्क ले जा सकता हूँ अपने साथ टूर पे। उनके डॉक्यूमेंट्स मैं अपने तरफ से प्रोवाइड करूँगा, मतलब मैं उनको स्पॉन्सर करूँगा, मेरी कंपनी के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, बैंक स्टेटमेंट मेरी कंपनी का लगेगा, बाकी जितने डॉक्यूमेंट्स हैं मेरी कंपनी के लगेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से लोगों को कंपनीज अपने डॉक्यूमेंट्स लगा के अपने साथ ले जाती हैं। तो इसी तरीके से ये लोग जो ऑफ़र कर रहे हैं ये भी इसी तरीके से ऑफ़र कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने बात की है डन बेस की। तो डन बेस से इनकी मुराद क्या है वो इनको क्लियर बताना चाहिए, ताकि जो भी बंदा इनके पास आए उसको पता हो कि ये जो ऑफ़र कर रहे हैं ये किस बेस पे ऑफ़र कर रहे हैं। वीडियोस में इनको क्लियरली बताना चाहिए कि आपका डन बेस कौन सा है, कि अगर हमारा वीज़ा लगता है तो उस सूरत में हमें फ़ीस पे करनी है फोर्टी फोर थाउजेंड, या अगर वीज़ा रिफ्यूज़ होता है तो उस सूरत में कुछ पैसा आप उसमें से डिडक्ट करोगे, कुछ सर्विस चार्जेस डिडक्ट करके बाकी पैसा हमें रिटर्न करोगे। क्या पैसा हमें एडवांस में देना है? अगर वीज़ा नहीं लगेगा तो क्या हमारा पैसा हंड्रेड परसेंट हमें वापस मिलेगा? ये सारी चीज़ें क्लियर करनी चाहिए। भाई इस डन बेस के हक में हूँ ही नहीं, आप डन बेस के चक्करों में पड़ो ही नहीं। फोर्टी फोर थाउजेंड दरहम्स अगर आप किसी को विज़िट वीज़ा के लिए दे सकते हो तो उन फोर्टी फोर थाउजेंड दरहम्स को यूटिलाइज़ करो, छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट करो या ऐसी स्किल्स सीखो जिनसे आप ऑनलाइन पैसा कमाओ। आप अमेरिका जाओगे, कनाडा जाओगे, यूरोप जाओगे, शुरू में अगर आपके पास बहुत सारा पैसा नहीं है तो वहाँ पे सर्वाइव करना इतना आसान नहीं। मैं ये नहीं कहता कि आप नहीं जाओ, आपको जाना चाहिए क्योंकि वो कंट्रीज़ आपको सिटीज़नशिप ऑफ़र करती हैं, लेकिन सिटीज़नशिप लेने तक, जब उस मकाम तक आप पहुँचते हो, कई साल लग जाते हैं और उन कई सालों में आपको क्या-क्या काम वहाँ पे करने पड़ते हैं ये आप सोच नहीं सकते। ये नहीं है कि आपने अमेरिका में जाके पैर रखा और आपके ऊपर डॉलरों की बारिश शुरू हो जाएगी, ऐसा आपने हरगिज़ नहीं सोचना। दूसरी बात, जिसको घूमने फिरने के लिए सिर्फ जाना है वो आपको फोर्टी फोर थाउजेंड दरहम्स पे नहीं करेगा।
सिर्फ विज़िट वीज़ा लेने के लिए फोर्टी फोर थाउजेंड दरहम सिर्फ इसलिए कि जाके घूमेगा फिरेगा तो बेवकूफ़ी है, इससे बड़ी कोई बेवकूफ़ी नहीं है। जो लोग बड़ी बड़ी रकम पे करते हैं अमेरिका का वीज़ा लेने के लिए, उनका मकसद वहाँ पे जाके घूमना फिरना नहीं होता, बल्कि वहाँ पे जाके सेटल होना होता है। ये लोग जब आपको अपने साथ यूएस ले जाएंगे, क्योंकि ये ग्रुप बना के आपको अपने साथ ले जाएंगे, तो वापस भी आपको अपने साथ लेके आएंगे, आपसे गारंटी लेंगे। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये नहीं है कि आप ये सोचो कि हम फोर्टी फोर थाउजेंड दरहम से इनको दे देंगे और जब अमेरिका जाएंगे वहाँ जाके स्लिप हो जाएंगे, असाइलम अप्लाई कर लेंगे या अपना वीज़ा स्टेटस चेंज कर लेंगे, तो ये इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि वो अपनी श्योरिटी पे, अपनी गारंटी पे लेके जा रहे हैं। एक भी बंदा अगर वहाँ पे जाके स्लिप हो गया और वो वापस नहीं आया तो इनकी कंपनी के लिए बाद में मसला होगा दोबारा वीज़ा लेने के लिए। तो उम्मीद है ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।